Hello friends, welcome to New Oxford Education. आज हम बिहार बजट से संबंधित प्रश्न को देखेंगे। इसमें भी 50 क्वेश्चन शामिल है। इसमें आप देखिए आपको 50 क्वेश्चन में कितना क्वेश्चन सही होता है, इससे आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी है। तो हम शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने बजट 2022-23 को बिहार विधानसभा में प्रस्तुत किया? तो यह उस समय के तत्कालिक उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने पेश किए थे। ऑप्शन ए हो जाएंगे। आगे देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन है कि बिहार बजट 2022-23 सहित बिहार सरकार द्वारा अब तक कुल कितनी बार बजट प्रस्तुत किया गया है? यानी यह है पंद्रह बार, यानी पंद्रह बार बजट अभी तक प्रस्तुत किया गया है। आगे देखते हैं थर्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि बिहार सरकार द्वारा वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए कितनी राशि का बजट पेश किया गया है? इसे याद रखिएगा तेईस, ऐसे याद रखिएगा तेईस छिहत्तर इक्यानवे, तेईस छिहत्तर इक्यानवे, इस तरह से याद कीजिएगा तो आपको हो सकता है याद हो जाए। आगे देखते हैं fourth number question. Fourth number question है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में कुल बजट व्यय पिछले वर्ष इक्कीस बाईस की तुलना में कितनी प्रतिशत वृद्धि हुई है? तो ये याद रखिएगा eight point eight eight percent, eight point eight percent option C हो जाएंगे। आगे देखते हैं question number five. Question number five है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में बिहार का विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है? तो याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका ऑप्शन बी हो जाएंगे नाइन पॉइंट सेवन परसेंट। इस क्वेश्चन का ध्यान रखिएगा नाइन पॉइंट सेवन परसेंट रहने का अनुमान है। आगे देखते हैं question number six. Question number six है कि वित्त वर्ष बाईस तेईस में बिहार का कुल राजस्व व्यय अनुमानित है, यानी कुल कितने राजस्व व्यय अनुमानित है? तो यह है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएंगे। ऐसे याद रखिएगा उन्नीस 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 छप्पन, इस तरह से याद कीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष बाईस तेईस में बिहार का कुल पूंजीगत व्यय अनुमानित है, यानी कुल पूंजीगत व्यय कितना अनुमानित है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा पैंतालीस हजार सात सौ चौंतीस करोड़, ऑप्शन बी हो जाएंगे। आगे देखते हैं question number eight. Question number eight है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में बिहार का राजस्व कुल व्यय का कितना प्रतिशत अनुमानित है, यानी बिहार का राजस्व व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो यह है लगभग इक्यासी परसेंट, ऐसे करेक्ट है अस्सी पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट, option B हो जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कह रहा है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस के अनुसार पूंजीगत व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत अनुमानित है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है पूंजीगत व्यय, तो पूंजीगत व्यय कुल का कितना परसेंट है, तो यह है उन्नीस point two four percent, option B हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, कह रहा है वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में बिहार सरकार की कुल राजस्व प्राप्तियां अनुमानित है, यानी कुल राजस्व प्राप्तियां कितनी अनुमानित है, तो यह हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएंगे। ऐसे याद रखिएगा आप उन्नीस सड़सठ जीरो सात, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष बाईस तेईस में बिहार सरकार की कुल पूंजीगत प्राप्तियां अनुमानित है, तो यह जगह ऑप्शन बी हो जाएंगे, यानी इकतालीस हजार एक सौ सतासी point four three crore, option B हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कह रहा है वित्त वर्ष बाईस तेईस में राज्य के अपने स्रोतों से कर राजस्व के रूप में अनुमानित है, यानी कर राजस्व कितने होने का अनुमानित है, तो यह जगह ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे, इकतालीस हजार तीन सौ सतासी करोड़, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष बाईस तेईस में राज्य अपने स्रोतों से गैर राजस्व गैर राजस्व कर के रूप में सॉरी गैर कर राजस्व के रूप में, क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष बाईस तेईस में राज्य अपने स्रोतों से गैर कर राजस्व के रूप में अनुमानित व्यय सॉरी अनुमानित कर है, यह कितना है, तो इसका हो जाएगा तेरह का ऑप्शन सी, यानी छः हज़ार एक सौ इकतीस सॉरी छः हज़ार एक सौ पैंतीस पॉइंट सिक्स टू करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन है कि बिहार बजट बिहार बजट बाईस तेईस में बिहार विकास के लिए कुल कितना सूत्र तय किया गया है, यह है ऑप्शन सी हो जाएंगे सिक्स। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, छः सूत्र तय किया है, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, करा है बिहार सरकार द्वारा प्रस्तावित बजट प्रस्तावित बजट दो हज़ार बाईस तेईस में सर्वाधिक खर्च निम्नलिखित में से किस पर किया जाएगा। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे ध्यान रखिएगा। सबसे अधिक खर्च किया जाएगा शिक्षा पर, और यह है याद रखिएगा उनचालीस उनचालीस हजार एक सौ इक्यानवे करोड़ लगभग है, इतना उनचालीस हजार एक सौ इक्यानवे करोड़ है जो आपका शिक्षा पर खर्च करेंगे, यानी बिहार बजट में सबसे अधिक खर्च करेंगे शिक्षा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह सॉरी सोलह, क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस में बिहार सरकार को सर्वाधिक आय प्राप्ति किस मद से होगी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, केंद्र करों में राज्य के हिस्से।
तो ध्यान रखिएगा सबसे अधिक बिहार सरकार को प्राप्त होते हैं आपको आय, वो है केंद्र करों में राज्य के हिस्से फर्स्ट में। सेकेंड में आता है केंद्र सरकार के सहायता अनुदान, केंद्र सरकार के सहायता अनुदान यानी सबसे अधिक आपको उसका आय होते हैं केंद्र के करों में राज्यों के हिस्से के रूप में, और सेकेंड में केंद्र सरकार के द्वारा सहायता अनुदान। आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस में शिक्षा हेतु कुल खर्च का कितना प्रतिशत आवंटित किया गया है। अभी बताया आपको कि सबसे अधिक खर्च करेंगे किस पर, तो शिक्षा पर। यही आपसे पूछा जा रहा है कि शिक्षा पर कितने परसेंट कुल आय का खर्च करेंगे, तो यह है आपका सोलह पॉइंट फाइव परसेंट, ऑप्शन डी हो जाएंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस में शिक्षा पर शिक्षा पर खर्च हेतु कुल कितने रुपया आवंटित किया गया है। अभी आपको बताए थे, यह है ऑप्शन सी हो जाएंगे उनचालीस हजार एक सौ इक्यानवे पॉइंट एट सेवन करोड़, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस में स्वास्थ्य पर खर्च करने हेतु कुल कितने राशि का आवंटन किया जाएगा, तो यह होगा ऑप्शन बी हो जाएंगे एक सौ सॉरी सोलह हजार एक सौ तैंतालीस करोड़, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस के अनुसार आधारभूत संरचना यानी ग्रामीण और शहरी विकास के लिए कुल कितना रुपया आवंटित किया आवंटित किया गया है, तो यह है ऑप्शन बी हो जाएंगे उनतीस हजार सात सौ उनचास पॉइंट सिक्स फोर करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि वित्त वर्ष बाईस तेईस में कृषि एवं कृषि संबंधित क्षेत्र पर कितनी राशि आवंटित किया गया। कृषि एवं कृषि से संबंधित क्षेत्र पर कितनी राशि आवंटित किया गया, ऑप्शन ए हो जाएंगे, यह होगा सात हजार सात सौ बारह करोड़, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस कह रहा है कि बिहार बजट बाईस तेईस के तहत राज्य में सड़क दुर्घटना में मृतकों के आश्रितों को कितना रुपया का मुआवजा देने का प्रावधान किया गया है, तो यह है पाँच लाख, ऑप्शन ए हो जाएंगे। आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहा है बिहार बजट दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार बिहार में कुल कितना झील सॉरी कितना जल विद्युत परियोजना उत्पादनरत है, यानी कितने जो है जल विद्युत परियोजना है वो अभी उत्पादन कर रहे हैं, तो यह होगा तेईस का ऑप्शन ए आठ। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस। क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस में वर्णित समेकित वित्तीय प्रबंधन प्रणाली को कब से लागू किया गया था? तो यह है, ध्यान रखिएगा, एक अप्रैल 2019। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा, एक अप्रैल 2019। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष बाईस तेईस के तहत राज्य का राजकोषीय घाटा कितने करोड़ अनुमानित है? ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। राजकोषीय घाटा आपसे कभी-कभी डाटा सहित पूछ लिए जाते हैं। तो 25 को होगा ऑप्शन सी, ये होगा, याद, ऐसे याद रखिएगा आप, पच्चीस हज़ार आठ सौ पचासी पॉइंट वन जीरो करोड़, ऐसे याद रखिए पच्चीस हज़ार आठ सौ पचासी, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस के अनुसार राज्य का राजकोषीय घाटा कुल जीडीपी का कितना प्रतिशत अनुमानित है? कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो यह हो जाएगा three point four seven percent. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे याद रखिएगा। यह क्वेश्चन सिक्सटी सेवन्थ BPSC में आया था, यह क्वेश्चन सिक्सटी सेवन्थ BPSC में आया था, पूछा गया था। तो आपको राजकोषीय घाटा से जो भी डाटा है इसे याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में बिहार में पंचायती राज पर कुल व्यय का कितना प्रतिशत खर्च किया जाएगा? यह किया जाएगा four point one two percent, option C हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, बिहार बजट बाईस तेईस के अनुसार कुल कितने नगर निकायों को ओ ओ डी एफ प्लस घोषित किया जा चुका है? ओ डी एफ प्लस घोषित किया जा चुका है, तो यह इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 24 जिलों को, कितने जिलों को, सॉरी कितने नगर निकाय को, तो 24 नगर निकाय को, ऑप्शन डी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29, कह रहा है बिहार बजट बाईस तेईस के अनुसार राज्य का हरित आवरण कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत हो गया है? तो यह हुआ है 15%, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में राज्य में कुल कितने औद्योगिक पार्क विकसित किए जाएंगे? तो यह किया जाएगा 7, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, 31 है कि बिहार बजट बाईस तेईस के अंतर्गत सात निश्चय योजना 2 के लिए कुल कितने करोड़ रुपए का आवंटित किया गया है? तो 31 का हो जाएगा ऑप्शन ए 3000 करोड़, ऑप्शन ए हो जाएंगे, इसे आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, करा सशक्त महिला सक्षम महिला के लिए वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में कुल कितने करोड़ रुपए के आवंटित किया गया है? तो यह है 900 करोड़, ऑप्शन ए हो जाएंगे।
आगे देखते हैं क्वेश्चन है थर्टी थ्री, कह रहा है वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में हर घर में खेत का सिंचाई का पानी, सॉरी हर खेत में सिंचाई का पानी, हर खेत में सिंचाई के पानी के लिए कुल कितना करोड़ रुपए का आवंटित बजटीय प्रावधान है? तो तैंतीस हो जाएगा ऑप्शन सी छः सौ करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस के अनुसार बाढ़ प्रभावित परिवारों को कितना धनराशि दिया जा रहा है? बाढ़ प्रभावित परिवारों को कितनी राशि दिया जा रहा है? तो छः हज़ार, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस का कुल बजट पिछले वर्ष इक्कीस बाईस के बजट के से कितना अधिक करोड़ रुपये है, यानी कितने करोड़ अधिक है? तो पैंतीस हो जाएगा ऑप्शन ए यानी उन्नीस हज़ार तीन सौ अड़तीस करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में कुल राजस्व प्राप्तियां पिछले वर्ष इक्कीस बाईस के बजट से कितना रुपया अधिक है? तो छत्तीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दस हज़ार चार सौ सैंतीस करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, कह वित्तीय वर्ष सॉरी वित्तीय बजट बाईस तेईस का कुल पूंजीगत व्यय पिछले वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस के बजट अनुमान से कितना अधिक करोड़ रुपया है? तो सैंतीस हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पैंतालीस पैंतालीस सौ तीन, ऑप्शन डी हो जाएंगे पैंतालीस सौ तीन करोड़। आगे देखते हैं question number thirty eight, question number thirty eight, Bihar budget दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार राज्य सरकार द्वारा किस वर्ष तक सोलर बिजली का कोटा प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? तो यह है दो हज़ार तेईस तक, ऑप्शन ए हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, करा वित्तीय वर्ष बाईस तेईस के तहत मुख्यमंत्री सोलर स्ट्रीट लाइट योजना के लिए कितने करोड़ रुपया का राशि व्यय किया जाएगा? तो थर्टी नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दो सौ करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में बिहार में आपदा प्रबंधन पर कुल कितना रुपया खर्च किया जाएगा? आपदा प्रबंधन पर किया जाएगा ऑप्शन बी हो जाएंगे छत्तीस सौ छियानवे करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, क्वेश्चन है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस के लिए बिहार का अनुमानित बकाया सार्वजनिक ऋण जीडीपी का कितना प्रतिशत होगा? तो फोर्टी वन का हो जाएगा ऑप्शन ए thirty one point nine five percent. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, कह रहा है वित्तीय वर्ष बाईस तेईस के अनुसार बिहार में गांवों के विकास पर कुल बजट का कितना खर्च किया जाएगा? तो ध्यान रखिएगा बयालीस का हो जाएगा option number C forty eight point one six percent. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, कह रहा है बिहार बजट बाईस तेईस के तहत राज्य के कितने जिलों में महिला औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान खोलने जाने का प्रावधान किया गया है? तो फोर्टी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन डी अड़तीस जिलों में।
आगे नेक्स्ट क्वेश्चन 44 करा बिहार बजट बाईस तेईस के तहत राज्य में कितने नए रोपवे परियोजना की स्वीकृति दी गई है? तो यह है छः, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 45 करा बिहार बजट दो हज़ार बाईस सॉरी बाईस तेईस के अनुसार किस वर्ष तक बिहार सरकार सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति का लक्ष्य रखा है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे ध्यान रखिएगा। यानी सतत विकास लक्ष्यों का लक्ष्य रखा है, ये लिखा है 2030 तक, ऑप्शन डी हो जाएंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 46, 46 है कि बिहार बजट बाईस तेईस के अनुसार कुल कितने इथेनॉल इकाई लगाने का काम पूरा होगा? यह है एक सौ इक्यावन, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है बिहार बजट बाईस तेईस के तहत महत्वपूर्ण घोषणाओं में निम्न से कौन सा सत्य है? ऑप्शन ए है कि पटना के बंदर बगीचा और डाक बंगला चौराहा पर IT tower, बिल्कुल सही है। बी है बिहटा में IT tower, यह भी सही है। थ्री है राजगीर में IT tower, IT city, Rajgir में IT city, तो ये भी सही है। यानी इसका हो जाएगा option number D one two and three, तीनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट, फोर्टी एट है कि बिहार बजट दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार निम्न से किस पर्वत पर भगवान बुद्ध की विशालकाय मूर्ति का अधिस्थापन किया जाएगा? तो यह याद रखिएगा 48 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए डुंगेश्वरी पर्वत, डुंगेश्वरी पर्वत ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, इसको आपको मिलान करना है, कुछ पर्वत दिया है और कुछ स्थान दिया है। तो मंदार पर्वत हो जाएगा बांका जिला, मंदार का हो जाएगा बांका जिला। फिर है ब्रह्मयोनि पर्वत, तो बी का हो जाएगा ऑप्शन ए गया। फिर है वनावर पर्वत, तो सी का हो जाएगा ऑप्शन टू जहानाबाद। फिर है मुंडेश्वर पर्वत, तो ये हो जाएगा कैमूर। यानी वन ए का फोर, ए का फोर, बी का वन फोर वन, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे आपका। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 50, यह लास्ट क्वेश्चन है आज का। क्वेश्चन है कि बिहार बजट बाईस तेईस के अनुसार जीविका दीदियों द्वारा दीदी की रसोई का संचालन किस विभाग के सहयोग से कराया जा रहा है? तो यह कराया जा रहा है स्वास्थ्य विभाग, ऑप्शन ए हो जाएंगे। Thank you, धन्यवाद। आज के लिए इतना ही।